दोहरे हत्याकांट से दहला इतावा दो सगी बेहनों की गोली मार्कर की हत्या जोलीनी गंजिस को लेकर दोहरे हत्याकांट को गया अंजाम फ्रेंस कॉलानी इलाके के पचावली की है वार्दार देदराज दो से लेकर टीन बज़े के मर्द की आँखी जा रही है वार्दार लश्मी अटारा साल और सुनीता पत्मी लेकराश पैतालिस साल की गोली मार्कर की गई है हत्या एसस्पी समय सभी आला अपसर पहुंचे मौकी पर नवस्कार आप देख रहे हैं समाचेटीचैट दोरे हत्याकाण से दहला इतावा इतावा में दो सभी बेहनों की गोली मार्क का हत्या कर दे क Mick जहां जमीनी रंजिस को लेकर दोरे हत्याकाण को आँचाम दिया गया है ये वार्दाद प्रैंस कॉलनी इलाके के पचावली की है ये वार्दाद देर राद दो से लेकर तीन बजे के मद्द की आखी जा रही है जहां लश्मी 18 साल और सुनीता पत्नी लेकराश 45 साल की गोली मार का हत्या कर दी गई वही गटना की सुचना मिलते ही सबी आला अपसर मौके पहुँच गए और जांश परटाल में चुटके परिवार के लोगों ने हत्या को लेकर गाओं के ही दो लोगों पर संग चताया है वही पुलिस ने दोन बहनों का सबों का पंचिना मभड कर पोस्पाटम के लिए भेज दिया और स्फपी साहब ने आस्प्रासन दिया है कि जिन लोगों ने हत्या को अंजाम दिया है उनके खलाब कर दोन कारवाइक की जाएगी इसकी जांश बैटा दी गई है समाचेटी जैक करी एटावा से पुस्पेंद्र कुमार की रिपोड बिगत रात्री लगभग रात्री में डाही वजे सुचना आई कि थाना फ्रेंट्स का लोने की पचाली गाउं में दो सगी बनों की गोली मार कहत्त्या कर दी गई है ददकाल अपने टीम के साथ मौके का मुएना किया गया दोनों की डेट बाडी को पंचायत नावार के पुश्माटम हिद बेज दिया गया है जो इसके चार भाई, मृतिका के चार भाई जो के अपने निहाल में ही रहते हैं कारोप है कि परोशियों ने ये घटना को अंजाम दिया है उनको हिरासत में लेकर के पूस्तास की जा रही है घटना का सिग्रिया नावरन कर दिया जाएगा